नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ मनीष आनंद। The Raisina Hills आपके साथ देश में छपे अखबारों में जो संपादकीय की समीक्षा एक बार फिर से करेगा। दोस्तों सेंसस हर 10 साल में देश में आज तक होता आ रहा है। अठारह से लेकर के आज तक कभी देश ने सेंसस कभी मिस नहीं किया है। 2011 में हमारा आखिरी सेंसस हुआ था और 2021 में सेंसस होना था। 2022 के अगस्त महीने में हम हैं और अब तक सेंसस शुरू नहीं हो पाया और डेक्कन हेराल्ड ने बताया कि सरकार ने इसको फिर से एक बार पोस्टपोन कर दिया गया है, पोस्टपोन कर दिया है कोविड 19 के बहाना को लेकर के, कोविड 19 के कारण। दोस्तों, कोविड 19 का ऐसा माहौल देश में है नहीं कि सेंसस जैसी कार्यवाही को रोका जाए, क्योंकि देश में आप देखेंगे हर चीज़ का कार्यक्रम चल रहा है और सेंसस में लोग जो ऑफिशियल्स होते हैं वो लोगों के घरों में जा कर के कुछ डेटा कलेक्ट करते हैं, जिसमें कि कोविड 19 का ज़्यादा रिस्क अगर प्रोटोकॉल को फॉलो किया जाए तो होगा नहीं, ऐसा डेक्कन हेराल्ड का मानना है। दोस्तों, डेक्कन हेराल्ड ने ये कहा है कि शायद जो सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी है वो कोविड 19 में मरने वालों के लोगों की संख्या, सही संख्या के आने से भी शायद उनको घबराहट होगी। जैसा कि दोस्तों आपको याद होगा, डब्ल्यू एच ओ ने बहुत बड़ा आंकड़ा दिया था कोविड 19 में मरने वाले लोगों का, जबकि सरकार ये मानती है कि देश में करीबन साढ़े पाँच लाख लोग ही मारे गए थे कोविड 19 पेंडेमिक में। साथ में दोस्तों कई सारी विपक्षी पार्टियाँ जाति आधारित सेंसस का भी मांग कर रही हैं, जिसमें कि बिहार के नीतीश कुमार अग्रणी भूमिका में देखे गए हैं पिछले कुछ महीनों में, और शायद इस वजह से भी केंद्र सरकार सेंसस कराने से हिचक रही हो, ऐसा डेक्कन हेराल्ड का सोचना है। डेक्कन हेराल्ड ने बड़ी एक तीखी प्रतिक्रिया में कही कही है कि जो भी देश डेटा कलेक्शन से भागता है वो एक कहें तो तानाशाही प्रवृत्ति को दर्शाता है और लोकतंत्र में डेटा से घबराना नहीं चाहिए, डेटा को रोकना नहीं चाहिए। जो डेटा है वो देश की सच्चाई को बयान करता है, उसको आने देना चाहिए। दोस्तों, अमित शाह ने हाल फिलहाल में बोला कि इंजीनियरिंग, लॉ और मेडिसिन की पढ़ाई देश के में, देश में जो मातृभाषा है उसमें होनी चाहिए। इसके ऊपर द हिंदू ने अपनी एक कमेंट्री लिखी है और उन्होंने इसका, इस स्टेटमेंट का स्वागत करते हुए ये सच्चाई बताया है कि तमिलनाडु में जो प्रयास इंजीनियरिंग तमिल में पढ़ाने का था उसमें ज़्यादा कोई सक्सेस मिला नहीं। वैसा ही परिणाम गुजराती और हिंदी में पढ़ाने का भी जो लॉ था कुछ राज्यों में, वहाँ पर भी जो रिजल्ट मिलना था वो मिल नहीं पाया। ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 दोस्तों, उसके ऊपर केंद्र सरकार काफ़ी चिंतित है जल्द से जल्द लागू कराने के लिए। लेकिन दोस्तों, जो एजुकेशन है वो संविधान के कंकरेंट लिस्ट में है और ये कंकरेंट लिस्ट में होने की वजह से आप किसी भी राज्य सरकार को बाध्य नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये एक सुझाव मात्र के रूप में ही केंद्र सरकार राज्यों को कह सकता है। और जो भी विपक्षी पार्टी वाले रूल्ड राज्य हैं, जैसे तमिलनाडु हो गया, तेलंगाना हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया, यहाँ पर या उड़ीसा हो गया, या नॉर्थ ईस्ट के कई सारे स्टेट्स हो गए, वहाँ पर नई शिक्षा नीति 2020 को लेकर के ज़्यादा जोश दिख नहीं रहा। दोस्तों, ये हिंदू का संपादकीय था, लेकिन दोस्तों हमने ये भी देखा कि चाइना, जापान, जर्मनी ऐसे देशों में वहाँ के मातृभाषा में ही पढ़ाई होती है हायर एजुकेशन में भी, और हमने देखा है कि ये तीनों देश इंजीनियरिंग में इनको महारत है। हम कह सकते हैं कि पूरी दुनिया का जो पावर जो फैक्ट्री है मैन्युफैक्चरिंग का, वो इन तीनों देशों के पास है। तो ऐसे में भारत को भी सीख लेनी चाहिए। टाइम्स ऑफ इंडिया ने दोस्तों 31 जुलाई 2022 में जो खत्म हुआ इनकम टैक्स रिटर्न फ़ाइल करने का डेट, उसमें महज सड़सठ लाख लोगों ने इनकम टैक्स रिटर्न फ़ाइल करा गया है, जो कि कोई उस उत्साहवर्धक चीज़ नहीं है। और दोस्तों, महज 20 प्रतिशत लोग ऐसे हैं देश में जो पाँच लाख या उससे अधिक उनकी आय है, ऐसा टाइम्स ऑफ़ इंडिया कहता है, जो कि फिर से एक बार कोई बड़ी अच्छी बात नहीं है। और सिर्फ़ ज़ीरो दशमलव दो फ़ीसदी ही ऐसे हैं नौ दशमलव सत्रह लाख फर्म्स में जो कि उनहत्तर प्रतिशत कॉर्पोरेट टैक्स टैक्स पे करते हैं। तो दोस्तों, ये हमारा था आज का संपादक की समीक्षा। आपको ये कैसा लगा हमें फीडबैक देकर के बताएँ, चैनल को सब्सक्राइब करें और लिंक अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। धन्यवाद।